दोस्तों दुबारा आपका इस चैनल पर स्वागत है तो हम लोग आज महा न्यायवादी के बारे में चर्चा करेंगे जी हां मेरे दोस्तों अर्टार्णी जनरल जो महा न्यायवादी समय कौन है केके वेरू गोपाल जी जो आपके सामने चित्र दिख रहा है यहां आपके द वेरू गोपाल कोटियन कटंकोट वेरू गोपाल जन्म इनका हुआ था 1931 इस भी में या भारत के इस समय क्या है अर्टार्णी पंद्रह में अर्टार्णी जनरल या महान्यायवादी है वेरू गोपाल जाने माने समवेधानिक बिस्षग्य हैं और इन्हें पदम पद भूसर दोनों पुरुषकार से समानित किया गया है किसे किसे पद भूसर और पद विभूसर दोनों पुरुषकार से समानित किया जा चुका है इससे पहले वह मुरारी जी देशाई की सरकार में 1977 से 1989 तक भारत के अतरिक्त 100 लीटर जनरल रह चुके हैं 100 लीटर जनरल भी इ थी अधिकारी होता है यहां उच्छतम न्यालय और राज के उच्छ न्यालयों में भारत सरकार का पच्छ रखता है अर्टानी जनरल को संसत के दोनों सदनों की करवाही में भाग लेने एवं बोलने का अधिकार है लेकिन मत देने का अधिकार नहीं है उन्हें सन 2002 में भारत स सरकार द्वारा सारवजनिक उपकरम के छेतर में पद भिभूसर से सम्मानित किया गया था वे दिल्ली से हैं अर्थाद वह दिल्ली के रहने वाले हैं उनको कब पद भिभूसर से सम्मानित किया गया था 2002 में 2002 में उनको भारत में सहयोग के लिए पद भूसर से सम्मानित किया गया था एक बार आओ जालने की कोट्यन कटंक कोट वेरू गुपाल जी भारत के क्या हैं अर्टार्णी जनरल है पंद्रहं में अर्टार्णी जनरल है इसके पहले वह मुरारी जी देशाई के सासनकाल में 1977 से 1989 तक वे सॉलिटर जनरल रह चुके हैं वर्तमान भारत के सॉलिट जनरल है और अर्टानी जनरल केके वेरु गोपाल है या उनको हिंदी में हम कहेंगे महा न्यायवादी हाँ तो यह मेरे दोस्तों परिच्छा के लिए बहुत है परिच्छा में आता ही रहता है तो आप को इसको नोट कर लिजे याद कर लिजे और इस चैनल को लाइक कि हम सब स्क्राइब जरूर करें ताकि जो भी नया वीडियो हम बना के लाएंगे आप तक उसका नोटिफिकेशन पहले पहुंच जाए तो एक बार आओ देख लिजे जो चित्र आपके सामने दिख रहा है या अर्टार्णी जनरल 15 अर्टार्णी जनरल केके वेरु गोपाल जी का ह तो बस मेरे दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद